बिहार में स्कूल से लेकर यूनिवर्सिटी तक शिक्षा की समूची व्यवस्था बेहाल है, अस्त व्यस्त है। यूनिवर्सिटियों में सेशन का पता नहीं, इम्तहान का पता नहीं, और इम्तहान हो जाए तो रिजल्ट का पता नहीं। इस परिस्थिति में है बिहार की शिक्षा व्यवस्था का समूचा परिदृश्य। और बिहार के शिक्षा मंत्री जो हैं चंद्रशेखर जी, वो मालूम है किस काम में व्यस्त हैं? वो धर्म की व्याख्या करने में व्यस्त हैं। वो श्री रामचरितमानस पर अभद्र टिप्पणियां करने में व्यस्त हैं। मतलब जो काम उनके जिम्मे या जिस काम के लिए उनको मंत्रिमंडल में रखा गया वो छोड़कर वो दूसरा सब काम कर रहे हैं। बिहार में शिक्षा की स्थिति कैसे सुधरे, इस पर चिंतन नहीं। चिंतन इस पर कि रामचरितमानस की आलोचना कैसे हो। एक बड़ा सवाल खड़ा होता है, ये जो शगल भारत में इधर कुछ वर्षों से पैदा हुआ है कुछ लोगों में, कि देश की एक बड़ी आबादी की आस्था के वे जो केंद्र बिंदु हैं, चाहे वो स्थान हो, चाहे वो प्रतीक हो, चाहे वो पुस्तकें हों, उनके बारे में अंट शंट अनाप शनाप कुछ न कुछ बोलो, उससे कुछ नहीं हासिल होगा तो प्रसिद्धि तो मिलेगी। शायद उसी ग्रंथि के शिकार चंद्रशेखर जी हैं, बिहार के शिक्षा मंत्री। और ऐसा नहीं कि वो इस विवाद से कहीं पीछे हट रहे। उन्होंने कहा कि रामचरितमानस नफरत फैलाने वाली किताब है, और उसके बाद वो लगातार ट्वीट ठोके हुए हैं इस पक्ष में और कह रहे जी पीछे नहीं हटेंगे। कहे पर मत हटिए, आपकी बुद्धिमत्ता, आपकी मेधा आपको मुबारक मंत्री जी। लेकिन क्या मंत्री महोदय में बिहार के राष्ट्रीय जनता दल के नेता और बिहार सरकार के नीतीश बाबू की सरकार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर जी, आप में ये हौसला और साहस है कि दुनिया के और धर्मों की जो किताबें हैं उनके बारे में भी आप ऐसी टिप्पणी कर सकते हैं क्या? रामचरितमानस केवल लाइब्रेरी में रहने वाली किताब नहीं है, लाइब्रेरी में तो बाद में गई, देश के हर पूजा घर में पहले है। लोग उसमें लिखे को मंत्र मानते हैं।
वो भारत की आस्था की तरह से नूर की एक बूंद है। लेकिन चलिए, आपने टिप्पणी कर दी, क्या यही साहस आप में दूसरी किताबों पर टिप्पणी करने का है? ये एक बड़ा सवाल है। आज शाम पांच बजे रहेगा मेरे साथ, इसी तरह के कुछ सुलगते सवालों पर चर्चा करेंगे कि आखिर हिंदुस्तान में ये शगल क्यों बढ़ रहा है और इसके पीछे एक पूरा जो आप कहें टूल किट है वो क्या है।